अभी भाशरपारवाद विवाद के लिए समय सीमा तेह की गई है सत्ता पक्ष को 9 घंटे 12 मिनट का समय दिया गया है जबकि कॉंग्रेस की बात करें यानिकी विपक्षी बात करें तो 5 घंटे और बीएपी को 14 मिनट का समय दिया गया है BSP को 10 मिनट का समय दिया गया है RLP को 5 मिनट का समय दिया गया है निर्दल ये को 38 मिनट का समय दिया गया है तो time slot दे दिया गया है इसको कितने मिनट मिले घंटे मिले ये अपने दर्शकों को हम बता रहे हैं जो गाते में कांग्रेस के सद़ से सुनता आहीं हुँ झाते लिए इसलिये बहुण रही हूं। कि राम के राज में राम उत्तर से दक्षिन तक है, पूरव से पच्छिन तक है, लेकिन आप ने उसको तोड़ने का काम किया, उस संस्कृति को तोड़ने का काम किया, उस पूरे विचार को तोड़ने का काम किया, जो एक जुटता के सूत्र में भारत को पिरोदे का काम करते ह और इसलिए आप राम को नहीं जाना चाहते इसलिए आप राम को नहीं सुनना चाहते इसलिए आप राम के विचार को जीना नहीं चाहते लेकिन आप सवीदान के खिलाब जा रहे हैं आप सवीदान के खिलाब जा रहे हैं तो पचास लाग को क्यों नहीं दिये पिर पचास लाग दिये तो कनेया कुमार को क्यों नहीं दिये जवाब दो मुझे जवाब तो मुझे पचास लाग नहीं दिये तो नोकर जी अनिता जी उधर मत भूलिया आप इतर आसन को संबोधित कीजिए चलिए माने सुभापति मौवे मैं तो आप से इतना निवेदन करना चाहती हूँ अरे आप विराजी है अरे आप विराजी है ने सदेशे बोल रहे हैं ना आपके आप सदेशे अनिता जी के अलावा कोई नहीं बोलेगा बोलेंगे तो मेरे को कुछन कुछ और नेना लेना पड़ेगा आप बेटों ने आप विराजी है ना आप विराजी है आप विराजी है आप विराजी है केवल अनिता जी बोलेंगे हाँ अनिता जी माने सभापती मौद राम का नाम लेते ही कुछ सदस्य नीचे सीट से खड़े हो जाते हैं आपको कितने बार बोलना पड़ेगा आसन है जब कहता है कि निता जी बोलेंगे तो कम चेकम आप तो मुद बोलोना है पेड़े है आप बेड़े आप बिराजी आप आप की सद्दे से बोल रही है तो उसको सुनो अगर कोई इनका जवाब देना तो आपका नमर आए तो बोलना बीच में डिस्टर्प मना करें आप राजिये आप बीच में डिस्टर्प ना करें आपका नमर आये तब उसका जवाब देदेना नेता प्रतिपक्त बेटे हैं सब इंट्री कर रहे हैं नोट कर रहे हैं आप नेता प्रतिपक्त मोदे हर जो पासन का आप नोट कर रहे सभापती महदय मेरी बात सुनिये आप देखे मेरी बात सुनिये आसन पहूं पर आप बिराज़े आप बिराज़े आप बिराज़े आप बिराज़े आप बिराज़े अब यह आप बीच में मत बोलिये, जन्ता समय देख रही हैं, आज जिस परकार की विवस्ता यहां सदन के अंदर जिस परकार से मानिज सदस कर रहे हैं, यह सदन की गरीमा के अनुरूप नहीं है, हर व्यक्ति के अपना धर्म में अपनी बात आप कहिए कोई मना नहीं करता, क लेकिन जिस परकार से या तो आपकी त्यारी नहीं माने सदस की अभी वासन पर इसलिए इदर उदर की बात कर रहे हैं आप अभी वासन पर बोलिए हम सुनेंगे पूरा सुनेंगे पूरा कोपरेट करेंगे और जब हमारा नमर आएगा हम जवाब भी देंगे लेकिन इस परक आपके नेत century प्रतिपक्स मोले आप अब दिराज की अब दिराज की अब कर दियु आप दिराज की अर呢 कि हम धर्मनिर्पेक्षराज्य की स्थापना करेंगे और सब को समान दरश्टी से देखेंगे महामाईम राज्यपाल मौदे ने प्रस्तावना, सविदान की प्रस्तावना पड़ी है और सविदान की प्रस्तावना की शपत हम सबको दिलाई है जब राज्यपाल मौदे ने सविदान की प्रस्तावना पड़ी है और एक आप विराचिये आप विराचिये आप विराचिये आप दो मरिया दागा पारिल कर दो मानिया सदे से अनिता जी एसा एसा कोई एसा कोई मतलब सब्सक्राइब किसी को हाथ पूचे मुझे मालूम है अनिया सभापती मौद है सिर्फ पाँच साल के शाशन में क्या क्या गलत काम हुए है यदि वो भी नहीं बताया जाए और हम क्यों उधर बैट गए और बीजेपी इदर क्यो आगई वो भी नहीं सुनना चाहे तो कोई आखो का अंधा हो तो समझ में आता है लेकिन कोई दिमाग से बी अंधा यदि वो दिमाग से भी अंधा बनना चाहता है तो मुझे उसको समयाने की जरूबत नहीं है मानिये सभापती मौद है हमने बार-बार आगरे किया बार-बार आगरे किया कि आप न्याय करिये सब के समान सब के साथ न्याय करिए लेकिन तुस्तिकरण की पराकास्ता इतनी उची थी कि राम नौमी पर जुलूस नहीं निकलेगा धारा 144 लगा दी गई राम नौमी पर जुलूस नहीं निकलेगा और साथ में डीजे नहीं बजेगा वंदे मातरम भगवान राम ने जब लंका जीत करके आये थे तो लक्षमन ने कहा था कि हमारी ये सुवन लंका है हम इसको यही हम यहां रहते हैं तो भगवान राम ने जो कहा था जननी जन्व भूमी स्वर्गादपी गिरियसी जननी जनन भूमी से भी महान है इसलिए हमने वंदे मातरम गा करके कि हमारी मा है जननी हमारी मा है ये वंदे मातरम सुतंतरता संगराम के समय गाया गया और उसके बाद में क्या हुआ सुतंतरता संगराम के वंदे बारत गीत का अब मैं बोलूंगी तो सदस्य चिलाएंगे खड़े हो जाएंगे कहूं कहूं दूना वंदे बातलंगी आप तो इसलिए मानिया सभापती महदे इसलिए ये बात कहनी पड़ रही है कि आपने इस देश में तुस्तिकरण के कारण से आपने तुकड़े तुकड़े इस भारत के हो जाएं इसके कारण से आपने जातिवाद का जहर इस देश में घोला धर्म का जहर आपने इस देश में घोला उस उस देश में जहां पर गंगा जुमनी तहजीब थी, वहां हमारे लोगों के मस्तिक्ष में ये बात डाली गई शिक्षा के माध्यम से, हना उन विचारों के माध्यम से, कि हम अपने को गौण समझे, तुच्छ समझे, और हमारा हम विदेशों पर निरबर रहे, नैरु ज इतियास तो नहीं बता सकते, वंदे भारत गीत की पंक्तियां, जब वंदे भारत पूरा गाया जाता था, तो उसकी पंक्तियां किसने कम कराई, और क्यों कम कराई, क्या भावनाती उसके पीछे, क्या कारण था उसके पीछे, ये अपने इतियास में जाके देखो, तो आप को पता पड़ेगा इसलिए मानिय सभापती महोदे मैं इतना निवेदन करना चाहती हूं कि भारती जनता पार्टी के शाषन की स्थापना प्रदेश में हुई है हर वो वर्ग जिसके कारण से कॉंगरेस शाषन में वो वर्ग पीड़ी तरह है चाहे वो किसान हो चाहे वो युवा हो चाहे वो मज़दूर हो चाहे वो महिलाए हो महिलाओं के कितने केस हर दिन घर मिनिट 18 महिलाओं के साथ बलातकार की घटनाय होना और यहां की कैबिनेट मंतری जिसके पास दाहित था वो यह कहता है की यह मर्दों का प्रदेश है और वहां की महिला मंतरी हसती है हसती है जो वीरों की भूमी कहलाती है जो प्रदेश जो त्याग की भूमी कहलाती है वहाँ पर एक कैबिनेट बहुत सीनियर अपने आपको कहने वाली मंतरी जी का ये बयान आता है लेकिन कोई बयान पर जवाब देने वाला नहीं होता है